नमस्कार, फिस्बुक मादे बिले हरी राखम वेगा संपूर्न साथियरू मा लालन्सर मा पिरे साथिर दीपक मारा दपते बाट पुन नमस्कार वेगा चान्छु। राजा हमी फेरी लगडाउन एस्टेशन लोकसे बादिसकस्शन अंतर गत्थ। कGood Enjoy, कोमेंट हरुलाहे, धियान मा राखлан दे। बाडी मेकानिजंन्ंग बने ट आपिक को बारे मा डिसक्सन कोई राखे च हम्रों शरीर को मेकानिजंच जरूँक बारे मा बाडी मेकानिजंच जसको मा पहेला में शुरू मा होमीो स्टाइश को बारेवा मांद चुँ होमीो स्टाइश माने को फरकिरिया हो जुन परकिरिया द्वारा कि दोशciones योड़े भाईर सेंगे। क्वेली होमाा बसीन चैँजे हमले, सेंगे हाने होमियो ज्रासिस पने प्रकिलियाँ। जुन प्रकिलियावार्टा वाहिवऻी बाता अग्रम मां पुने चेंजगेज आएवाने हामलो शरीखले पने ऐफिमाथ चेंज एवानेrudय स्पाराnd होमियो પર્ર સીઆ શ્ય્સ્ વ૮૮ સ્ર્થ ઊભર્સ્ત पॉजेटिव फिडबेक पुशात रहा कोरा भरे इमक्त्र आलाति हेली stacks रहा पॉजेटिव फिडबेक मेकानेजर मेंदेल jsाने जासते डिवरिंग लेबर, युटेरोस को कांट्रक्शन बीस तारे बढ़ दे जाँछा, बीच मा घटबढ़ हो देना, त्या घटने होई में, येदी घटबढ़ हो देना, त्यो चाहे पोजेटिव फीडबाइब मेकानिजम बहाँचा, कुने कुर आप बढ़ दे जानू, बढ़ दे गई राखे गोशा, अवसकता अनुषार त्यो पोजेटिव फीडबाइब मेकानिजम हो रग घटबढ़ दोटे हो दे जानू त्यो निगेटिव फीडबाइब मेकानिजम येदी मेंटेन करना को लागी भटनू करने छा मने बढ़ भट शा, त्यो पर्स पेनाई इरेक्षन बढ़ दे जान्छा वा मैला पुरूसको इमोशनाल स्टेश बढ़ दे जान्छा त्यो पोजेटिव फीडबाइब मेकानिजम हो त्यो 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 निगेटिव मान मिल आउनको लागी मेंटेन करना को लागी भटना पनी साल्छा बढ़ बढ़ त्यो निगेटिव फीडबाइब मेकानिजम मा बढ़ने मात्रे हो जुन जुन थाम मा बढ़ने मात्रे हो सकता था त्यो निगेटिव फीडबाइब मेकानिजम हो त्यो निगेटिव फीडबाइब मेकानिजम हो त्यो निगेटिव फीडबाइब मेकानिजम हो त्यो निग योटा फ्लूट、 ऎलेक्त्र लाईट को बारेमा रहार को हांगो शरीर को पी को बारेमा सिरना अची दुपागलाइत ओर अचिकाकान कर मैं टे caution जुट्याएकरलाइकै मैं सेताल किस्वाई एक अचिक pole मेंदर-मचे को दोच होौठ विक डेlest नम Twist & Water प्रूड अन एक्ट्रोलाइट्स को बार्यमां कें छल्कल गुवाँ गई रागलाथ हम अब आमने सूरुगरूं यो फ्रूड जुण च त्यो हामरू शरीरमां हामरो जुण हामिए अडल्ट बेखती छम तो एडल्ट बेखती मार आमरो बड़ी वेट को जम्मा साथी परती स जसला या मेरेंज मां साथी देखी सत्तर परती सतली न शकीन छा तेसे गरी यो जुन फ्लूड छा तरप पधार आम्रों शरीर्मां तो एज रश्यक्ष कन फरख फरख हुन छा योकुण हामेले बुझनु पर छा तेसे बायरा जुन न्यू बर्ण हो छा न्यू नैट छा ति मैं साथी परती सत्त तेसे गरी यो फिमेल मां 50-50 परती सत्त बड़े फ्लूड होंचा तर जुन ब्रिक्ति ओबे स्टी चांए मोडापन छा अलि मोडायकु छा तो ब्रिक्ति मां नर्मल हंदा 10 परती सत्त कम होंचा बड़े फ्लूड जस्ते मानल मैं योटा एडल्ग मेल छु बने पची मेरो शरीर मान मेरो बोडिवेट को 6-30 बोडिवुड हुनू करने हुए तर मैं यदी मोटाय को छुदेरै बने पची मेरो बोडिवेट को 7-30 हुदेना 50-30 मात्र हुँच जसे गरी मान मेरो बने घळी शिता नामको महिला यदी आ नर्मनछा हНँे उसको बोडिवेट को 5-30 बोडिवुड हुनू करने हुए तर मैं यदी मोटाय को छिन क OR भंची मोट्या को बोडिवेट को 50-30 बोडिवुड हुदेना 40-30 मात्र हुँच येथि कुला वनी से बच्छी मा अली चर्चा गर्चु यो । फुलूट को टाइप को वारेबा time किसिम को वारेमा यो Fluid जम ला 2 किसीम का हुँँछ दोी बरकार का हुँँछ जतले आमी Intracellular रा Extracellular गरत दोी भागमा बादीछ Intracellular fluid जुन हामरो Cell भीतर पाऊँछ जुन हामरो Cell भीतर अवस्तित हुँछ तेसले आमी Intracellular Plud भुनछ जुन Flud सिसके लिधनें को मुटन पर्दिया खता करकाशत फ्लूड है तो रिखने लिखनें नेक को सबस्यादि को कि अचिक्ल अचिक्त सितक पर्द बेख़ती say 239L कि इन्हें इंक्स्यल्ड किश्ता क्यद यारी पर्दिया खता। जब मां 40 लीटर हुँँच तेसे ये भायर हामी भन्ना सकीन च रा गुजनापनी सकीन च हामरो एडल्ट बेक्ती मां हामरो बड़ी वेट को साथ परतिशत अथवा 40 लीटर बड़ी फ्लूर हुँच अगर यो साथ परतिशत ले हमें दुई भागमा बार च अथवा 40 लीटर इनत्रासेलोलर रे उता इ elder अप्स्ट्रासेलोलर ह वहन्यको चालीच परतिशत रो इक्स्ट्रासेलोलर हन्यकोह मां मांकिंभुव बीश परतिशर अध्वा हाम्रे युजुन 40 लीटर बड़ी फ्लूट छा जसमद्दे जम्मां 28 लीटर इंट्रासेलुलर रा बाकी भयको 12 लीटर इक्स्ट्रासेलुलर हुने बढ़े हो इंट्रासेलुलर को पुने टाइब बोदे ना तर युजु इक्स्ट्रासेलुलर छा त्यों फिरी दुई की सिम्कुमांच युटा इंट्रेस्टेसियल और इंट्राव्यास्कुलार इंट्रेस्टेसियल चाएं पंद्रपर्तिशर रा इंट्राव्यास्कुलर चाएं बाकी बाकि भायको 5 पर्तिशन, तेस अगरी लीटर मा पनी हम इसाब किताब गणा सकीन छा, जा मां 12 लीटर इक्स्ट्राशेलूलर छा, तेस मद्दे सारे 9 लीटर इंटरस्टीसियल र बाकि भायको र हाई लीटर जोंच इंटराभास्कुलर, अब इंटरस्टीसियल फ्लूड भन तेसे गरी, इंटराभास्कुलर फ्लूड भनेगो के, जों बलडवासल मा फ्लूड पाओ छा, तेसे आमी इंटराभास्कुलर फ्लूड भनेगो एमे लेक्तरोलाइट पनेगो इलेक्ट्रोलाइट भनेको यह सत्व हमेंक जुन इलेमेंट संगा चार्च होंच एलेक्ट्रोलाइट भनेक्ट्रोलाइट भनेक्ट तो कुने पनी इलेक्ट्रोलाइट छा जुन इलेक्ट्रोलाइट छांग कित पोजेटिव चार्च होंच कित नेगेटिव चार्च गोंच यदि positive charge छा वने, just like cation वन्च मामी रे यदि उस चंग, कुने पनी electrolyte चार्च छा वने, just like nion वन्च अब हामेले विशेश बोज्णुपर्णे कुडा के छा वने पची हामरो सरेर्मा जन fluid छा, त्यो fluid मा यो electrolyte हरू रहे करने चा अब हामरो कुण fluid मा कुण electrolyte समय भन्दा बढ़ी राये गाँँछन, यो कुरा लोग सेवामा एकदम धेरे सोधी राखे का छन, धेरे चोटी सोधी सके का पनी छा तेसे वहरा, हामरो सरेर्मा जन extracellular fluid छा, त्यो extracellular fluid मा sodium chloride एकदम धेरे पाईँछ अब यो sodium chloride मा sodium cate ions है, किना भने sodium संग पोजेटिव चार्थ हुँँछ और योज़न कुलोराइट छा, तो chloride anion जा, किना भने पची chloride संग नेगेटिव चार्थ है, तेसे गड़ी हामरो सरेर्मा जन intracellular fluid छा, तो intracellular fluid मा potassium phosphate एकदम धेरे पाउड़ हुँँछ अब योज़न potassium phosphate छा, जसमा potassium cate ion हुँँदे भायों, तो anion हुँदे भायों किना भने पची, potassium संग पोजेटिव चार्थ हुँँछ रब phosphate संग नेगेटिव चार्थ है, एती भाईशा के पची, हामरो योटा कुरा अजे बुज़नु पर्थ हामरो सरेर्मा जब असमा हामरो body weight को हिसाबले fluid छा, नर्मल छा, तब समा हामरो स्वस्त अवस्ता हामरो चाइं healthy पना रही रहां छा जब आमरो सरेर्मा एवरेज भन्दा body fluid कम भयाल छा, अथब बढ़ी भयाल छा, तब आमीमा समस्या हारू देखा पना थाल छा, आमीमा प्रोपलम हारू देखा पना थाल छा मिन्स, जब सम्मा आमरो body weight को 7% fluid छा, तब सम्मा आमी नर्मल हों छा, जब यो 7% भन्दा कम होयाल छा, तब आमीमा समस्या हारू dehydration मा हामी जाने डारी आमरो उने तेस्तो चाइं हों छा जब हामरो शरीर मा body fluid नर्मल हन्दा, साथी परतिशत भन्दा बढ़ी होयाल छा, तब हामरो शरीर मा कोईडे मां गरू चाइं होने हामरो शरीर सुन्ने जस्ता समस्या हों छा जब हामरो शरीर मां राखेल, ध्यान मां राखेल, हामरो शरीर ले चार उटा मेकानिजम परकिरिया बाटा, हामरो शरीर मां body fluid लाई maintain गरी राखे काऊंचन, violence गरी राखे काऊंचन, संतुलन गरी राखे काऊंच अब यो चार उटा मेकानिजम रुखे के हो, चार उटा मेकानिजम वद्दे, सबे भन्दा पहिलो मेकानिजम को नाम छा, thrust मेकानिजम, जुन थरस्ट मेकानिजम हने को, हामरो शरीर मां भायका fluid र इलेक्टोलाइट बाइलेंस गर्णमा इंपोडेंट रोल रहे काऊंचन, सबे अधा मेनली हामरो शरीर मां fluid र इलेक्टोलाइट मेंटेन गर्नमा इसले बड़त गर्छा, रहे यो थरस्ट मेकानिजम लाइए, हामरो शरीर मां भायको, इंडोक्रायन ग्लाइंड तना भन्द तर इंडोक्रायन ग्लाइंड जस्ते ही काम गर्ने हाइपोधालमस ले इसले मास्टर ग्लांट पनि होन्ट ॥ाइस्या तर्यों हय पना अच्छा सब्सक्रास व्रनियुनियो अबि था रुद्धि गुली शन्यो ग्राइक व्रेमिम फ्रसु वम्यotion तर था पनिय मीहीतन बीकेजा़ी बन सुबर विख व्रक्षा दानी यो जुन ओस्मो रेसेप्टर मेकानिजम ले पनी हामको शरीर मान एलेक्ट्रोलाइट अथा फ्लूडलाइट बालेंस गरी राखे का उन्छन नियंत्रन गरी राखे का उन्छन यो जुन ओस्मो रेसेप्टर मेकानिजम मां प्यूट्यूट्री ग्लाइट जुन हामरो छा त्यसले एसलाइट कांट्रोल गर्छा तरा हामरो शरीर मां भायको किड्नी ले योके मेकानिजम लाई रेगुलेट गर्छा संचालन गर्छा त्यसले गरी तीन नमबर मां छा अल् प्लूट्र एलेक्ट्रोलाइट लाइट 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 गरने को गरने टाट्च को और संगुलाद से hm, तो सकत को चलप्लोब, इलेक्टोलाइट, अध्लेट से… अब महिने to svet and electrolytes को बारे मां, बिशेश, जनकानी भाराइशगे को चुछ अब हम्रों शरियर मां pH को बारेमा और pH संग रिलेटेट जती पनी लोगसेवा मां सोधने पुझान हरूँ छन्, तियो सबे को बारेमा एस पर्स्ट पार दी नाको लागी, म मेरो पिडे साथी ललांसर मालाई हार्दी को अनुपद करता छुर्द, दन्यबाद साथी लाई, बारेमा तो बारेमा ד जणकारी नैशकुन भार, रवां यो बडि मेकानिजम को फलूट्र यह पिएज लोगसा परन्द वड पशियर को फाल पशाλαई हाम्रों शरियर को लाओ सब्लाई हेका छिकरी ल्युवा बेट भारेम साथीन अनुद पी एच वांगो शरीर को एती भीत्रा 7.35 देखेली रहे 7.45 को बीच मा राओचा। येदी 7.35 होंदा कौम भायो बने हामिलाए येसी रोसी सुल छा। बन्ने 7.45 होंदा बड़ी भायो बने आमिलाए अलका रोसी सुल छा। बन्नोपर 7.35 देखेली 7.45 को बीच मा पी एच रहनोपर येदी घढ़ड़ भायो बने आमिलाए समस्या आओछा। तेस्ते ही येदी तियो 7.35 होंदा भाड़ी घढ़ड़ी घढ़ड़ी गायो येदी 6.8 होंदा कौम हो याले बने पर येदी 9.1 होंदा कौम हो येदी 7.8 होंदा पड़ी ऑगायो गायो येदी 7.35 देखेली 7.45 तिहलाई मेंटेन कंशनल वीविन ऑर्गेन को मांधियम हाम्डो सरी को पी एसलाय मेंडेन गरना को पारेमा बन्न जाथा व्यक्ता पैलो मेंडेन गरना को पारेमा बन्न जाथा को युटा chemical substance हो जसले hydrogen-ion शंगा bind गरे ला pH लाए change हुना बाट, pH मा घटबड हुना बाट रोग छा, बचाऊ छा, तेसला हमी बांचाम buffer तो buffer system mechanism हांगो first line defense mechanism हो एगेंस्ट acidosis और alkalosis एदे हमेला एचidosis, alkalosis पई राखेगो छो बने, सब भंदा पईला response लिने mechanism हो बफर system mechanism हो जुन buffer system mechanism सब भंदा कम समय पनी लिन छा रो सब भंदा पईला response लिछे, एले second में काम कर छा, टेक second हो छा तेसला हम्रोज शरीर मा buffer system mechanism मेकानिजम अंदर को तीन ओटा mechanism छा तीन टा mechanism सब जुन छा, तो यह उटा mechanism छला हमी भंदा buffer system को मेकानिजम अंदर को तीन ओटा छा यह उटा bicarbonate buffer system, phosphate buffer system, protein buffer system तो bicarbonate buffer system सब भंदा important buffer system को, buffer system हरु मधे, सब भंदा important buffer system मेने को, bicarbonate buffer system तेस्ते होश्पेड buffer system मेने को, intracellular fluid को pH maintain गरना को लागी, सब भंदा important मेने को, phosphate buffer system तेर नहरए कंने अटेनखे लिंडरवु एरवद र१ा गया है दोसरो मेकानिजम को नाम हो रेस्पियोरेट्री एसिड बेस बालेंच मेकानिजम यो हाम्रों येसमा लॉंग्स को रॉल हुन छा रॉंग्स ले बाइकार्बनेट लाए बाईर भालेगा कर्बन डाइक साथ को रोग माँ पी एज मेंटेन करने करदे छा यो second line defense mechanism against acidosis and alkalosis first line buffer boil, second line respiratory acid base balance boil और थाद यदी हांको सरीर को pH maintain गरना buffer system ले सके नभरे respiratory system ले पनी एक्सल निन छा यो second माली निन हो तर बफर system बन्दा बड़ी pH maintain गरने बने को respiratory acid base balance ले हो यल्ले अलिकती buffer system बन्दा टाइम बनी बड़ी निन छा येसले minute माटाई माले छा बफर system ले second माली ये थियो येसले minute माले छा रहे येसले pH maintain गरना लाई bicarbonate लाई येदी मानुस acidosis सुधाई छा बने bicarbonate लाई बाहर भाल छा बने alkalosis हो बने bicarbonate लाई विद्र राक्षा रा pH maintain कर छा रर लास्ट मेकानिजम हो pH maintain करने रेनल सिस्टम मेकानिजम सपई भंदा बढ़ी pH maintain करने रर सब भंदा बढ़ी टाइम लिने रर सब भंदा लास्ट माई एक्षम लिने सब भंदा पर्मोख राल कुण अंको छा बने kidney को रर सेकेंड माई लांच को छा सब भंदा मेल pH maintain करने को लाई कुण अंको राल चा बने kidney को रर सेकेंड बने को लांच वा तकी यो रेनल सिस्टम मेकानिजम थर्ड लाइन डिफानिजम मेकानिजम हो यो थर्ड लाइन डिफानिजम मेकानिजम यो तिंटा मेकानिजम सरूले हम्डो शरील को pH लाइमिटल गरेको होँँँँँँँँँँँँँँश रो ये दि यो तिंटा मेकानिजम सरू भंदा पने control हुना सके न बने हामिलाई एसिदोसिस वा अलकालोसिस हुँचा तो एसिदोसिस वा अलकालोसिस दुई परकार कुँचा यह उता रेस्पियोरेट्री एसिदोसिस वा रेस्पियोरेट्री अलकालोसिस रहे उता मेतापोलिक एसिदोसिस वा मेतापोलिक अलकालोसिस ते रेश्पीयट्रीयासिया तो पचनल अ रिलेटेर समासिया आएला इदी ए सिदोषिस वो अलकालोषिस भवने तेलाय हामि मेतापोलिक ए सिदोषिस वार मेतापोज़िक अलकालोषिस भश 51 gen जसते एजाँपल कोला है स्भी ब्सलेक को वतला ? समस्टाँ कित विक आफ को भी नमार, आचिक रिय होता वक्यां किने से ऐङिको है जक्तल सके ने ना नाखे हुं छ चारण रणड अप्शन देदिन छावने रेस्प्रेटरि ऐसी दोसिस स्युरित ही恐 захण या स्युरिक्वी ऊच्चानुक्त ठाइदो टेर्च श्अ बड़ी चारू जुरिक्व coded पसंव उसकति हैं कीने वाने कार्म डायकिसाद बायी कार्म नाणारद चाहिए । हां पार्मलोष की प्थी कीने वाने । प्रपाइ वं दा बडी रा कार्वालायक्षाइड को PS 3500 मवेज वं दा कम अरगा हुँँछ र यो रेस्पिरेटरी को भावव येशको कारण हरू इंपोटेंचा तो ये कारण यादगर मुला अल्कालोसिस को कारेंक द में इमकोडन छा रोट यसको इ सटा रोटन चा रोट याद करूल हुला यसको निया प्रदेश्तमाई, हाइत्पोड गुबवाब कि पर डियसको रोट होचा बने तहला मेटाबोलिक एसिद्यूसिस हो आलकालोसिस रंचा मेटाबोलिक एसिद्यूसिस माठी हम्रोसिस प्स्रिकोment अधि miy7.3.5 6 तयं काहँ पारी मेटाबोलिक एसिद्यूसिस हो चांग यो कारण एकदम इंपोटेंच शा डारियामा के होच शुद्यों बने मेटाबोलिक अलकालोसिस को कुरागर्ने भुमेटिंग भयो तो भुमेटिंग मां हम्रो शरील बार्टे एसिड लोग शुद्छ शुद्छ वह गास्टिक लभाज गराएं छा गास्टिक सक्षानिंग यो मेटाबोलिक अलकालोसिस शुद्छ यो मेटाबोलिक अलकालोसिस शुद्छ यो मेटाबोलिक अलकालोसिस शुद्छ यो मेटाबोलिक अलकालोसिस शुद्छ यो मेटाबोलिक अलकालोसिस को मेटाबोलिक अलकालोसिस को मेटाबोलिक अलकालोसिस को मेटाबोलिक अलकाल यो यादगरने र औरको रेस्पिरेट्री कारण हरु मां तो इसी ओपीडी निमोनिया निमोच्छ अस्तामाट न भूगे यादगरने कारण हो रेउटा फिवर यादगरने ज़स्मा रेस्पिरेट्री अलकालोसिस दिए फिवर मां पल्स रेट्री बड़े ऊफिरेट्री और स्पिरेस्पिरेशन रेट बड़े ऊंडिया और याद बालोसिसो ऑको रेस्पिरेस्पिरेशन रेट्री अलकाट कार केद to my team आपनी यो बीडियो आप दोजाये लियाए लिट्लचानल चाहिपा, तो रुटकमा सद्सक्राइब नाते लिवीड़ा चल्टराइब से करने लिवादेगे लिवादेगा जांदों यूटूब मा गयर तब यले फेस्बूक मा राखे को यो वीडियो लाएग डाउनलोड गना मिल देना तरह तब आपो संगर राख मो छार जय ले बनी यद्यो मेंगे में औरसेक भाषी जोकिस की खाणी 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 झारा में ांम यालन रादुन सण ख्रकीक अनों रया ठाकी फाट और स्वक भाष्र दोडा णिकी न को हमसें पेस की गान State क्छोव है एक टे पन्दे आज़े आज़ आज़ आज़ा हूं